Dear students, आज हम हैं polynomial के second topic which is known as relationship between zeros and coefficients of polynomial ना। तो हमारे पास में कोई भी polynomial है, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन हम स्पेशली इस पर पढ़ते हैं, तो उसके जो जीरोज होंगे, जो आंसर्स होंगे और उनके जो कॉफिशिएंट्स होंगे, उनके बीच में किस तरीके से रिलेशन हम निकालते हैं या जो फॉर्मूला आता है वो किस तरीके से आता है, उसको हम थोड़ा सा सीख रहे हैं। तो उससे पहले मैं आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करके दिखाऊंगा, उसके थ्रू आपको समझाता हूँ कि कैसे उनका रिलेशन बनता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक एग्जाम्पल हमने लिया which is x square minus x minus twelve is equal to zero. एक क्वाड्रेटिक polynomial है, हमने इसके फैक्टर करने सीखे हैं क्लास नाइन्थ में, और यहाँ अगेन फिर से हम इसके फैक्टर करते हैं x square minus four x plus three x minus twelve is equal to zero. इसमें एक्स एक्स कॉमन आपको दिख रहा है, एक्स कॉमन ले लीजिए, एक्स माइनस फोर। अगेन इस पोर्शन में आपको फिर से थ्री कॉमन दिख रहा है, प्लस थ्री आ गया, x minus four is equal to zero. Now x minus four, x minus four यहाँ कॉमन है तो इसे कॉमन कर लेते हैं, एक्स माइनस फोर कॉमन है और यहाँ बच रहा है आपका एक्स और यहाँ है आपके पास में plus three is equal to zero. Now दोनों को जीरो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, x minus four is equal to zero, x plus three is equal to zero, ऐसे हमने लिखा। आगे एक्स इज इक्वल टू, ये माइनस फोर है, इधर जाएगा तो प्लस फोर हो गया, ये है आपके पास प्लस थ्री और इधर जाने पर minus three. Now what is the solution, x square minus x minus twelve is equal to zero. ये जो हमारे पास में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और इसको हमने सॉल्व किया तो इसके दो वैल्यूज आए हैं which is x is equal to four and x is equal to minus three. These are the zeros of this particular equation. तो ये जो हैं इसके जीरोज हैं, आप इनको जीरोज कह सकते हैं, आप इनको वैल्यूज कह सकते हैं, आप इनको रूट्स कह सकते हैं, व्हाटएवर जो भी आप कहना चाहें आप इनको कह सकते हैं। नाउ अब हम देखते हैं कि हमारे पास में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो किस तरीके से इनका रिलेशन इसमें बनता है। नाउ हम यहां से देखते हैं, okay, let, uh, we have let a quadratic equation, let us, uh, let us consider a equation ना, एक इक्वेशन हमने इस पर कंसीडर कर दी, let us consider a equation which is known as quadratic equation, और आपको लिखना उसको आता है, ये है आपके पास में p x is equal to, uh, that is a x square plus b x plus c. तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन की जनरल इक्वेशन है। यहाँ a and b, a is the coefficient of x square, b is the coefficient of x and c is the, c is a constant term. तो c को हम क्या कहते हैं, कांस्टेंट टर्म कहते हैं। इसमें जो a की वैल्यू है, b और c जीरो हो सकते हैं, but a does not equal to zero. यहाँ पर क्या होगा, a does not equal to zero, okay. But यहाँ पर अभी हमने डेफिनेशन नहीं पढ़ना है। तो सिमिलरली अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, तो उसके भी आंसर इसी तरीके से आएंगे। जैसे हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व किया तो इसके आंसर कितने आ गए हैं, फोर और थ्री। बट हमको ये पता नहीं ना कि यहाँ पर कोई इसके क्या वैल्यू आ सकते हैं, तो हमको इसको कंसिडर करना पड़ेगा। लेट लिखा, let alpha and beta are the zeros, zeros of this equation, of this equation. ये जो इक्वेशन है इसके दो जीरोस हमने कंसिडर कर लिए हैं, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो दो जीरोस बनेंगे, एक हो गया आपका alpha and second one is beta, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, हम इसको लिख सकते हैं, अ, जीरोस ये हैं, तो इसके जो आंसर बनेंगे वो हो जाएगा आपका x minus alpha x minus beta, x minus alpha and x minus beta ना, सेम एज इट इज। जैसे इसको हमने सॉल्व किया तो x is equal to four आ गया एंड एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया, माइनस थ्री ना। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हाँ, x is equal to four, x is equal to minus three. तो अगर देखिए ये इसके आंसर हैं, तो वापस इसमें चलिए ना, तो इसको हमने क्या लिखा, एक्स माइनस फोर, ये माइनस थ्री था, इधर आएगा कितना आएगा, प्लस फोर, दोनों को मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो वापस हम इस क्वेश्चन पर आ जाते हैं। तो सेम एज इट इज इसको हम सॉल्व करेंगे तो इसके दो वैल्यूज आएंगे, एक वैल्यू है अल्फा और दूसरी वैल्यू क्या है बीटा, और फिर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इक्वेशन आनी चाहिए। तो सेम काम हम यहीं पर को करने वाले हैं। आओ इसको हम पहले इस इक्वेशन को आप यहाँ पर लिखिए, a x square plus b x plus c is equal to, इसमें लिखते हैं x minus alpha and x minus beta, ये हमने लिखा। और साथ में हमको क्या करना पड़ेगा, एक कांस्टेंट टर्म भी यहाँ इंट्रोड्यूस कराना है, के, के इज ए कांस्टेंट, तो यहाँ के क्या है, के हो गया आपका कांस्टेंट, के हम एक कांस्टेंट के फॉर्मेट में लेते हैं। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहाँ इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। नाउ मल्टीप्लाई कीजिए इसको, x into x which is x square, x into beta, x beta ऐसा लिख सकते हैं, minus alpha into x minus alpha x हो गया। नाउ माइनस माइनस ये प्लस है, alpha into beta, this one again यहाँ आपको आपके पास में के भी बाहर से है, ठीक है। अभी जो कॉमन आता है और सिंप्लीफाई हम इसको कर सकते हैं, के एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा यहाँ से कॉमन ले लीजिए, सॉरी एक्स कॉमन ले लीजिए, और यहाँ से बन गया आपका alpha plus beta plus alpha into beta, ये आपको मिला ना, ठीक है। X square, now x square and x हमने कॉमन ले लिया, अल्फा प्लस बीटा ये बच रहा है, प्लस अल्फा इंटू बीटा। अब ये के बाहर से है तो ये के भी सबके साथ में हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अगला टर्म हो जाएगा आपका के x square minus x alpha plus beta into k and alpha beta into k. इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया। और यहाँ पर को हमारे पास में ये general equation as it is लिखी जाएगी, ठीक है। So a x square plus b x plus c, again यहाँ ना आप इसको पूरा इधर पर लिख सकते हैं, दिस वन। अब same as it is, this is the quadratic equation, और ये क्या है ना इसका सॉल्यूशन है, इसको हमने पार्ट्स में लिख दिया। नाउ कंपेयरिंग, अब हम यहाँ से क्या करेंगे, कंपेयरिंग करेंगे। कंपेयरिंग एक्स स्क्वायर वाला जो टर्म होगा ना उसका एक्स स्क्वायर के साथ में हम कंपेयर करेंगे। एक्स स्क्वायर का कंपेयर हम कर देंगे एक्स स्क्वायर के साथ में। नाउ एक्स वाला जो टर्म होगा उसका कंपेयर हम क्या करेंगे, एक्स वाले के साथ में करेंगे, और जो कांस्टेंट टर्म होगा तो इसका कंपेरिजन जो होगा वो आपका इसके साथ में कर दिया जाएगा। सो हमने यहाँ लिख दिया कंपेयरिंग, इस तरीके से हम इसका कंपेयरिंग करेंगे। तो मैं यहाँ आपको लिखता हूँ that is comparing, which is comparing. तो इसका इक्वेशन कंपेयर आप करिए, a x square is equal to k x square, x square, तो हमको यहाँ से क्या मिल रहा है, a is equal to k. Now x square is equal to x square, so a is equal to k, this one, this is equation number first, ऐसा हमने लिखा। Again now b x, this one, this is the b is the coefficient of x and alpha plus beta k is the coefficient of x. Now ना, तो हम इसको लिख सकते हैं पूरा साइन के साथ, आप इसको ला सकते हैं, आप इसको लिख सकते हैं plus b x is equal to, ऐसा आपने लिखा, minus x alpha plus beta into k, this one k. तो इसमें से आपने एक्स को ऐसा कैंसिल आउट किया, तो यहाँ हमको मिल रहा है, uh, which is b is equal to minus alpha plus beta into k, ये आपको मिल गया इक्वेशन नंबर, ये बन गया आपका सेकंड, ये हो गया आपका के। नाउ थर्ड इक्वेशन, ये कांस्टेंट टर्म है सी और इसके साथ में है अल्फा बीटा इंटू के ना, सो इसको हम लिख लेते हैं, ये बनेगा आपका alpha into beta into k is equal to c. Now equation number third, हम इसको इक्वेशन नंबर थर्ड कह सकते हैं। अगेन यहाँ से अब हमको इसकी कोई जरूरत नहीं है, हम इसको क्या कर सकते हैं, वापस इसको इरेज कर लेते हैं यहाँ से। यहाँ से हमने इसको इरेज किया। अब इसमें देखिए वन बाय वन हम क्या करते हैं, सारे इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, first second third fourth, this one. तो पहली चीज तो हमको मिल गई, ए इज इक्वल टू कितना आया, k. Again solving equation first and second, equation first and solving, यहाँ से हम इसको सॉल्व करें। First of all solving first and second, तो दो इक्वेशन को सॉल्व कीजिए, equation number first and equation number second. Means k की वैल्यू, जो के की वैल्यू है उसको हम क्या कर देंगे, यहाँ आपको ए रख देंगे। इधर पर हम पहुँच गए हैं, या आगे आपके पास में b is equal to minus alpha plus beta और इधर पर आ जाएगा आपका ए, ठीक है। इसको नीचे ले आते हैं, तो हमने इसको लिखा alpha plus beta is equal to this one, ये minus b upon a, minus b upon a. और यहाँ देखिए अब बी क्या है ना, b, b is the coefficient of x, b is the coefficient of x and a is the coefficient of x square. तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ये आपको फॉर्मूला मिल गया, माइनस कॉफिशिएंट ऑफ एक्स, इसको आप लिखिए कॉफिशिएंट ऑफ एक्स, ये आपका एक्स का कॉफिशिएंट है। Now a, a is the coefficient, coefficient of x square, this one, ये आपको फॉर्मूला मिलता है। अगेन अब हम इसमें सॉल्व करेंगे equation number, uh, that is c first and third, first and third. Now यहां मैंने लिखा from equation first and third, तो पहली इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन को हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमको क्या मिल रहा है, ये है आपका alpha into beta into k is equal to c, ठीक है। और के की वैल्यू हमको यहाँ पहली इक्वेशन से क्या दिख रही है, ए दिख रही है, तो ए इस पर पुट कर लेते हैं। यहाँ हमने पुट कर लिया है ए, और alpha into beta is equal to c upon a, ये आपको मिल गया ना। Okay, this is the another part.
हाँ, सी क्या है, अगर आप इक्वेशन में देखें c is a constant term, तो हम इसको लिख सकते हैं सी इज इक्वल टू, ये आपके पास में कांस्टेंट, कांस्टेंट टर्म हो गया, और a, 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 a is the part of, uh, which is coefficient of x square, a आप इसको लिखें coefficient of x square, coefficient of x square. तो इस तरीके से हमने इसमें फॉर्मूला सेट किया। इसमें क्या हमको फॉर्मूला मिला, अगर हम किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे a x square plus b x plus c के फॉर्मेट में, ये जनरल इक्वेशन है, और हम इसके वैल्यूज निकालते हैं, तो इनके वैल्यूज को हमने क्या कंसिडर किया था, अल्फा एंड बीटा। तो हमको ये देखने को मिलता है कि alpha plus beta sum of roots, आप इनको रूट्स भी कहते हैं, वैल्यूज कहते हैं, आंसर कहते हैं, sum of roots is equal to minus b upon a, directly आप ऐसे निकाल सकते हैं। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, इनको हम क्या कहेंगे, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, इनका हम मल्टीप्लीकेशन देख रहे हैं, alpha into beta is equal to c upon a. तो इस तरीके से आप इसमें फर्दर जो हमारे पास में क्वेश्चन बनेंगे उनको हम इस तरीके से सॉल्व करते हुए चलेंगे।